आपकी स्क्रीन के सामने आप लोगों को एक फोटो दिख रही है और मुझे लगता है कि देश की राजनीति में और खासकर कांग्रेस की बात होती है तो हम लोग ग़ुलाम नबी आज़ाद को कैसे भूल सकते हैं। और अभी आप लोग देख रहे होंगे, ऐसा लग रहा है कि कांग्रेस से कुछ खफा ये दिखाई दे रहे हैं। और जी ट्वेंटी थ्री जो ग्रुप आप देख रहे हैं ना, तेईस लोगों का, कांग्रेस से अलग हटके जो आप देख रहे हैं तरह तरह की मीटिंगें कर रहा है, उसमें आप देखें ग़ुलाम नबी आज़ाद भी शामिल हैं। और कई बार आप देखते हैं प्रधानमंत्री साहब इनकी तारीफ करते रहते हैं, प्रधानमंत्री मोदी साहब की बात कर रहा हूँ, और ये प्रधानमंत्री मोदी साहब की बात करते रहते रहे, तारीफ करते रहते हैं। तो कई बार कांग्रेस के नेता इन पर बयानबाजी भी करते रहते हैं कि ये तो बीजेपी में जाने वाले हैं, बीजेपी से मिल रहे हैं। लेकिन आपको बता दूं कि कांग्रेस के बहुत पुराने नेताओं में इनका नाम होता है, इनका नाम आता है और ये बहुत पुराने नेता हैं कांग्रेस के। तो आज हम लोग इनके बारे में एक सामान्य जानकारी देख लेते हैं। आपके सामने स्क्रीन पर इनका नाम दिख ही रहा है आपको, ये हैं ग़ुलाम नबी आज़ाद। अगर हम लोग इनके नाम की बात करें तो ग़ुलाम नबी आज़ाद इनका पूरा नाम है। 7 मार्च उन्नीस सौ उनचास को इनका जन्म हुआ था। आप सभी जानते हैं कि उन्नीस सौ सैंतालीस में हमें आज़ादी मिली थी, तो आज़ादी के दो साल बाद इनका जन्म होता है। इनका जन्म है सोती गांव, जिला डोडा, जम्मू और कश्मीर में। एक बार आप लोग जम्मू कश्मीर को भी देख लीजिए। देखिए आपको देखने को मिल रहा होगा जम्मू कश्मीर यहाँ है। पहले आप देखते थे कि लद्दाख भी इसी का हिस्सा हुआ करता था, लेकिन अब आपको लद्दाख को अलग कर दिया गया जम्मू कश्मीर से। और जम्मू कश्मीर भी याद रखिए आपकी एक तरह से केंद्र शासित प्रदेश ही है। बस दिल्ली की तरह आप देखेंगे जम्मू कश्मीर भी, जम्मू कश्मीर में भी आपकी विधानसभा होगी। क्या होगी? विधानसभा होगी। इनके पिता की बात करें तो रहमतुल्लाह भट्ट इनके पिता का नाम, वासा बेगम इनकी माता का नाम, और पत्नी की बात करें तो समीम देव आजाद इनकी पत्नी का नाम। इनके बच्चों में बात करें तो पुत्र का नाम है सद्दाम नबी और बेटी का नाम है सोफिया नबी आजाद इनकी बेटी का नाम है। शिक्षा की अगर हम लोग बात करें तो कश्मीर विश्वविद्यालय से जूलॉजी में मास्टर ऑफ साइंस की पढ़ाई किए हुए हैं। और राजनीतिक पार्टी की बात करें तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस है। और आपका बता दूं कांग्रेस का इतिहास बहुत पुराना है। जब हम लोग अंग्रेजों के गुलाम हुआ करते थे, हमारे ऊपर अंग्रेजों का शासन हुआ करता था, अठारह सौ पचासी में कांग्रेस की स्थापना हुई थी।
सम्मान अभी हाल ही में आपने देखा होगा कि इन्हें पद्म भूषण सम्मान भी दिया गया, सम्मानित भी किए जा रहे हैं। राजनीतिक सफर की बात करें तो ग़ुलाम नबी आज़ाद ने पहली बार 1973 में सक्रिय राजनीति में कदम रखा था और ग़ुलाम नबी आज़ाद साल 1973 से साल 1975 तक विलेसा की कांग्रेस कमेटी के ब्लॉक सचिव रहे हैं। साल 1975 में आप देखेंगे ग़ुलाम नबी आज़ाद जम्मू एवं कश्मीर की युवा कांग्रेस के अध्यक्ष बने थे और इसके बाद आप देखेंगे साल 1977 में वह डोडा जिले के कांग्रेस अध्यक्ष बनते हैं और फिर अपनी काबिलियत के दम पर गुलाम नबी आज़ाद अखिल भारतीय युवा कांग्रेस के महासचिव बन जाते हैं। तो आप यहाँ दिखाई दे रहा होगा कि बहुत नीचे से उठकर आते हैं, छोटे-छोटे पदों से ये अपनी राजनीति शुरू करते हैं, ठीक है। फिर आप देखेंगे कि 1980 में ग़ुलाम नबी आज़ाद महाराष्ट्र की वासिम लोकसभा से चुनकर पहली बार लोकसभा पहुंचते हैं। साल 1982 में इंदिरा गांधी की सरकार में ग़ुलाम नबी आज़ाद को विधि, न्याय और कंपनी मामलों का उप मंत्री बनाया गया। आप सोचिए कि इंदिरा गांधी के समय भी ग़ुलाम नबी आज़ाद थे, सोनिया गांधी के समय भी आप देखिए ग़ुलाम नबी आज़ाद हैं, राहुल गांधी के समय भी आप देखिए ग़ुलाम नबी आज़ाद हैं। इसके बाद आप देखेंगे साल 1985 में दोबारा लोकसभा सांसद बनते हैं और आप सभी जानते हैं कि लोकसभा सदस्य बनने के लिए, सांसद बनने के लिए आपकी उम्र कम से कम 25 साल होनी चाहिए। और आप देखिए कि आप को वो वोटर चुनते हैं जिनका, जिनकी उम्र 18 साल हो चुकी होती है। और आपको भी मालूम होगा कि आपकी उम्र अगर 18 साल हो चुकी होगी तो वोटर सूची में आपका नाम जुड़ गया होगा, आप लोग वोट करने भी जाते होंगे। इसके बाद आप देखेंगे गुलाम नबी खाद्य और नागरिक आपूर्ति के राज्य मंत्री बनते हैं और ग़ुलाम नबी आज़ाद साल 1990 से 1996 तक राज्यसभा सांसद बने रहे। और राज्यसभा, राज्यसभा संसद की सांसद की बात करें तो इसे आपके विधायक चुनते हैं और राज्यसभा सांसद या राज्यसभा सदस्य बनने के लिए आपकी उम्र कम से कम 30 साल होनी चाहिए, ठीक है। ग़ुलाम नबी आज़ाद ने नरसिम्हा राव की सरकार में संसदीय कार्य मंत्री और नागरिक उड्डयन मंत्री की जिम्मेदारी संभाली। साल 2002 में ग़ुलाम नबी आज़ाद के नेतृत्व में कांग्रेस जम्मू कश्मीर विधानसभा चुनाव में दूसरी सबसे बड़ी पार्टी बनी। 2 नवंबर 2005 को ग़ुलाम नबी आज़ाद ने जम्मू कश्मीर के मुख्यमंत्री पद की शपथ ली थी। कहाँ की? जम्मू कश्मीर की। साल 2008 में आप देखेंगे सहयोगी पीपुल्स डेमोक्रेटिक पार्टी द्वारा समर्थन वापस लेने के कारण ग़ुलाम नबी आज़ाद ने इस्तीफा दे दिया था। इसके बाद ग़ुलाम नबी आज़ाद मनमोहन सिंह सरकार में स्वास्थ्य मंत्री बनते हैं और साल 2014 में जब कांग्रेस पार्टी सत्ता से बाहर हुई तो नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री बने तो ग़ुलाम नबी आज़ाद को राज्यसभा में विपक्ष का नेता बनाया गया कांग्रेस की तरफ से। साल 2015 में ग़ुलाम नबी आज़ाद को एक बार फिर से आप देखेंगे राज्यसभा के लिए सांसद बनाया गया था, राज्यसभा सदस्य बनाया गया था। आप समझ रहे हैं। और आप देखिए कि कांग्रेस में ये जो जी ट्वेंटी थ्री यानी कि तेईस लोगों का जो समूह है, ये कांग्रेस में सुधार की बात करता है। आप देखिए कि एक बड़े स्तर पर बदलाव की बात कर रहा है, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि कांग्रेस की कितनी बुरी हालत हो रही है। अधिकतर चुनाव में आप देख रहे हैं कि वो पार्टी या तो हार रही है चुनाव, और अगर किसी भी कारण से आप देखते हैं कि चुनाव जीत भी जाती है तो उसके नेता जो होते हैं या तो बिक जाते हैं या आप देखते हैं कि पार्टी छोड़ देते हैं, और इसके कारण भी आप देखिए कि कई राज्यों में उनकी सरकार भी गिर गई। तो आप समझ रहे हैं कांग्रेस की बहुत बुरी हालत है। और हकीकत में आप देखिए कि विपक्ष जब तक कमजोर रहेगा तब तक देश, किसी भी देश में लोकतंत्र मजबूत हो ही नहीं सकता है। विपक्ष मजबूत जरूरी रहता है लोकतंत्र के लिए। और हमारे देश में आप देखिए विपक्ष का नेता ही नहीं है अभी वर्तमान में तो लोकसभा में, क्योंकि उनके पास दस परसेंट सीटें हैं ही नहीं किसी पार्टी के पास। तो खैर ये ग़ुलाम नबी आज़ाद की कहानी है। और आपको किसी नेता के बारे में जानना हुआ तो आप लोग अपना उसका नाम बता सकते हैं, उसके बारे में भी हम लोग बात कर लेंगे, ठीक है।